सभी anganwadi बहनों का हमारा नमस्कार। आज हम आपको पोषण ट्रैकर ऐप में एक नई अपडेट के बारे में जानकारी देने वाले हैं। जैसे कि फिर से पोषण ट्रैकर ऐप में एक नया अपडेट आ गया है और वो अपडेट है 12.3, जिसमें क्या कुछ नया आपको देखने को मिलेगा इसके बारे में आपको जानकारी देने वाले हैं। साथ ही साथ जो भी anganwadi बहनें इस महीने का कार्य पूरा नहीं की हैं तो आप सभी anganwadi बहनों को इस महीने का कार्य पूरा कर लेना है। जैसे कि अंतिम तारीख 28 तारीख तक जो बहनें इस महीने का कार्य पूरा नहीं की हैं उनको विभागीय आदेश भी मिल चुके होंगे कि जो भी कार्य है पोषण ट्रैकर ऐप के वो कंप्लीट कर लेने हैं। तो कौन-कौन से कार्य हैं जो आपको इस महीने का वो पूरा कर लेना है और पोषण ट्रैकर ऐप में क्या-क्या नई अपडेट आई है इसके बारे में भी जानकारी देने वाले हैं। तो आज की ये वीडियो आप सभी anganwadi बहनों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। इस वीडियो में आप लोग बने रहिए। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सभी जानकारियों के बारे में बताऊंगा कि क्या-क्या कार्य आपको पोषण ट्रैकर ऐप में कर लेने हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, आप सभी को हमारा ये वीडियो पसंद आए तो आप लोग इस वीडियो को लाइक करिएगा। जो भी नए anganwadi बहनें हमारे इस चैनल के साथ जुड़ना चाहती हैं तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर ऑल का बटन जरूर सिलेक्ट कर लीजिएगा, ताकि जब भी हम कोई नई वीडियोस बनाएं तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो देखिए, सबसे पहले हम इसको यहाँ से बैक कर लेते हैं और उसके बाद आपको यहाँ पे प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद यहाँ पे सर्च बार में आप लिखेंगे पोषण ट्रैकर। पोषण ट्रैकर लिखने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे अपडेट आ चुका है। तो आपको यहाँ पे सिंपली क्लिक कर देना है। यहाँ पे जो एरो का निशान दिया गया है इस पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करके यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 12.3 का जो नया वर्जन है वो यहाँ पे अपडेट आ चुका है। तो आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ से अपडेट कर लेना है। चलिए हम यहाँ पे अपडेट कर लेते हैं। जब तक ये अपडेट हो रहा है तब तक आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो फाइनली हमारा यहाँ पे पोषण ट्रैकर ऐप अपडेट हो चुका है। सभी anganwadi बहनें पोषण ट्रैकर ऐप की ये जो नई अपडेट आई है इसको आप लोग अपडेट कर लेंगे। अपडेट करने के बाद सिंपली हम इसको ओपन करेंगे। तो पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट करने के बाद अब हम लोग जानते हैं कि इस महीने जो पोषण ट्रैकर ऐप में हमें कार्य करने हैं वो कौन-कौन से हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम बेनिफिशरी वाली कैटेगरीज को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद जैसे कि आप सभी को मालूम होगा कि 28 तारीख तक आप सभी को विभागीय आदेश मिले होंगे कि 28 तारीख से पहले जो भी लाभार्थी हैं उनको thr वितरण कर देना है। और अगर अभी तक आप लोग नहीं किए हैं तो 28 तारीख से पहले यानी कल तक का डेट है, आपको यहाँ पे thr वितरण कर लेना है। thr वितरण करने के बाद देखिए किनको किनको हम लोग thr दिए हैं उसका डिटेल्स यहाँ पे भरना है। जैसे कि गर्भवती महिला, स्तनपान कराने वाली महिला, छः माह से तीन साल वाले बच्चे, तो इनको हम लोग thr देते हैं। और किशोरवयी लड़कियों को भी हम लोग thr देते हैं। तो इनकी डिटेल्स हमें पोषण ट्रैकर ऐप में भरनी होगी। यहाँ पे देख सकते हैं जो जीरो से छः माह के बच्चे हैं इनको हम लोग thr नहीं देते हैं।
जैसे कि इनके माता को हम लोग thr देते हैं तो सिर्फ इनके माता के ही डिटेल्स हमको पोषण ट्रैकर ऐप में भरनी होगी। उसके बाद यहाँ जो तीन से छः साल वाले बच्चे हैं तो इनको हम लोग thr अभी नहीं दे रहे हैं। जैसे कि इनके लिए जो खिचड़ी पुलाव वगैरह बनता है तो उनको यहाँ पे thr नहीं दिया जा रहा है, तो इनकी डिटेल्स यहाँ पे नहीं भरेंगे। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे एक thr के डिटेल्स भर के दिखा देता हूँ कैसे भरना है। और जिनको भी आपने thr दिया है तो यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे add growth and nutrition details पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे पोषक हस्तक्षेप का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे thr का ऑप्शन आ गया है, तो इस पर आपको चेक मार्क लगा देना है। लगाने के बाद यहाँ पे आपको दिनों की संख्या डाल देनी है कि कितने दिनों की जो thr है हम लोग लाभार्थी को देते हैं। तो 25 दिनों के लिए देते हैं तो आपको यहाँ पे 25 टाइप कर देना है। उसके बाद यहाँ पे जो लाभार्थी है वो किस प्रकार की सेवा प्राप्त कर रही है तो उसको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। तो उसके बाद आपको यहाँ पे सबमिट वाले पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो इस प्रकार से रिकॉर्ड आपका सफलतापूर्वक अपडेट हो जाएगा, यानी जिसको भी आप लोग thr दिए हैं उसका डिटेल्स आपको यहाँ पे भर देना है। तो इस प्रकार से यहाँ पे इनको, इनको और इनको thr हम लोग देते हैं तो इनकी डिटेल्स हम लोग भर देंगे। तो चलिए अब हम बात करते हैं कि जो इवेंट है, जैसे कि इस महीने हम लोग जो भी कार्यक्रम किए हैं उसका भी डिटेल्स आपको इस महीने पोषण ट्रैकर ऐप में भर देना है। तो यहाँ पे थ्री डॉट वाले पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये जो घटनाएँ वाले ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, यानी कि इवेंट हम लोग इस महीने क्या-क्या किए हैं उसके बारे में यहाँ पे जानकारी देना है। जैसे कि vhsnd कार्यक्रम हम लोग हर महीने करते हैं, जो टीकाकरण की डेट होती है, तो जिस दिन आपके केंद्र पे टीकाकरण हुआ है उसका डेट यहाँ पे आपको डाल देना है। डालने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है। तो इस प्रकार से देख सकते हैं कि यहाँ पे टीकाकरण की डेट भरी हुई है। फिर उसके बाद अगला जो कार्य है वो आपको यहाँ पे ये कार्य पूरा कर लेना है, जैसे कि CBE यानी कि कम्युनिटी बेस्ड इवेंट हम लोग अन्नप्राशन गोद भराई की जो एंट्री करते हैं उसको यहाँ पे सात तारीख और उन्नीस तारीख के डेट में यहाँ पे आपको अन्नप्राशन और गोद भराई की डिटेल्स भर देनी होगी। इस प्रकार से आप लोग देख सकते हैं कि ये जो पोषण ट्रैकर ऐप की कार्य है इसमें आपको ये सारी जानकारी भर देनी है। और जैसे कि अब हम लोग बात करते हैं जैसे कि पोषण ट्रैकर ऐप की 12.3 में क्या अपडेट आई है, तो इसमें अभी कोई नया अपडेट नहीं आया है। बस इस ऐप को ऑप्टिमाइजेशन किया गया है कि अगर कोई भी प्रॉब्लम हो पोषण ट्रैकर ऐप में उसको यहाँ पे ऑप्टिमाइज़ किया गया है। बाकी सभी डिटेल्स वैसा ही है, कुछ भी इसमें नया बदलाव नहीं किया गया है। और उसके बाद अंतिम जो है यहाँ पे awc की स्थिति, कि इसको भी आपको हर महीने ये कार्य पूरा कर लेने हैं। अभी हमने यहाँ पे पूरा नहीं किया है, लेकिन इस महीने का भी आपको जो नया चेकलिस्ट है उसको यहाँ पे भर के सबमिट कर देना है।
तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। और भी कोई नई अपडेट के बारे में हमें जानकारी मिलती है तो हम आपको नेक्स्ट वीडियो में इसके बारे में ज़रूर बताएंगे। और पोषण ट्रैकर ऐप से रिलेटेड आपके मन में कोई भी क्वेश्चन हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। क्योंकि वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।